Hello BSc second year student, कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद है आप लोग बहुत अच्छे होंगे। My name is Ashish Giri. आज के इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करेंगे BSc 2nd year Zoology के 4th semester में आपका थ्योरेटिकल पेपर आता है gene technology, immunology and computational biology. Student, इस सेमेस्टर से ऑलरेडी मैं कुछ वीडियोस अपलोड कर चुका हूं जो कि आपके एग्जाम पेपर के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो अगर आप उन वीडियोस को देखना चाहते हैं तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, या फिर आप चैनल के अंदर जाएंगे आपको एक अलग से प्लेलिस्ट मिल जाएगा। आज के इस वीडियो के अंदर हम एक मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक कवर करेंगे। एग्जाम पेपर में ये दो नंबर में शॉर्ट क्वेश्चन में आपसे पूछा जाता है कॉस्मिड के बारे में। तो आज हम डिस्कस करेंगे कॉस्मिड क्या होता है, इसकी डेफिनेशन के बारे में, या इसकी डायग्राम के बारे में, इसकी स्ट्रक्चर के बारे में और इसके कैरेक्टर के बारे में और इसके फंक्शन के बारे में। एग्जाम पेपर में कई बार लॉन्ग क्वेश्चन में जितने भी इंपॉर्टेंट वेक्टर हैं, जैसे कि Plasmid Vector हो जाता है, Bacteriophage vector होता है, Cosmid Vector है या phagemids vector है या आर्टिफिशियल क्रोमोसोम वेक्टर है, इन सभी वेक्टर्स में आपको ऑप्शन दिया जा सकता है कि इनमें से तीन को आप सॉल्व कीजिए, राइट, तीन वेक्टर को एक्सप्लेन कीजिए। तो इस प्रकार से भी क्वेश्चन आते हैं लॉन्ग क्वेश्चन में, कई बार साढ़े तीन नंबर में भी आते हैं और कई बार दो नंबर में भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो क्वेश्चन किसी भी प्रकार से पूछा जाए, आप लगभग लगभग सभी टॉपिक Genetic Engineering के अंदर जितने भी टॉपिक मैंने कवर किए हैं वो सब आप लोग अच्छी तरह से स्टडी कर लीजिए। कुछ स्टूडेंट कह रहे थे कि सर Genetic Engineering काफ़ी अच्छे से समझ में नहीं आती, तो देखिए वो इसीलिए नहीं आती क्योंकि आपको डीएनए का बेसिक स्ट्रक्चर नहीं पता है। जब तक आपको डीएनए की स्ट्रक्चर, उसके रेप्लिकेशन के बारे में ठीक से नहीं पता होगा, तब तक आप स्ट्रगल करेंगे। तो बेसिक सी बात है कि आप लोग सबसे पहले डीएनए के बारे में सब कुछ एक कंप्लीट नॉलेज ले लीजिए, एक बेसिक नॉलेज ले लीजिए, ताकि आपको Genetic Engineering में काफ़ी मज़ा आने लगे, आपको अच्छी तरह से टॉपिक समझ में आने लगे, राइट। क्योंकि Genetic Engineering में बेसिकली होता क्या है कि आप लोग डीएनए के साथ ही छेड़खानी करते हैं, उसी से रिलेटेड स्ट्रक्चर को समझते हैं, तो इसलिए आपको डीएनए की बेसिक नॉलेज होनी बहुत ज़रूरी है। तो चलिए स्टूडेंट वीडियो को स्टार्ट करते हैं। हेडिंग डाल लीजिए कॉस्मिड। आज हम कॉस्मिड के बारे में डिस्कस करेंगे। यदि आप बीएससी के कॉन्सेप्ट को हिंदी में समझना चाहते हैं तो आप इस चैनल से जुड़ सकते हैं। तो ये जो कॉस्मिड और फेजमिड होते हैं, ये दोनों के दोनों रिकंस्ट्रक्टेड प्लाज्मिड्स होते हैं, राइट। इसमें फेज का कुछ जीनोम भी होता है, इसे रिकॉम्बिनेंट टेक्नोलॉजी के द्वारा बनाया जाता है। तो कॉस्मिड हो या फेजमिड हो, बेसिकली ये जो है ना प्लाज्मिड जैसे होता है। प्लाज्मिड के बारे में मैं ऑलरेडी टॉपिक अपलोड कर चुका हूँ। प्लाज्मिड के अंदर हम क्या करते हैं कि कुछ चेंजेस करते हैं, हम उसको अपने लिए और भी ज़्यादा, क्योंकि होता क्या है कि प्लाज्मिड के भी कुछ डीमेरिट पॉइंट होते हैं, तो उन डीमेरिट पॉइंट को हटा करके कुछ हम उसको रिकंस्ट्रक्ट करते हैं, यानी कि दोबारा से उसको आर्टिफिशियली तैयार करते हैं रिकॉम्बिनेंट टेक्नोलॉजी के द्वारा, तब बनता है कॉस्मिड और phagemids vector. इस प्रकार से हम कह सकते हैं कि कॉस्मिड और फेजमिड जो होते हैं ये दोनों के दोनों पुनर्निर्मित यानी कि रिकंस्ट्रक्टेड प्लाज्मिड ही होते हैं, जिसमें फेज का कुछ जीनोम भी होता है। इन्हें Recombinant DNA Technology के द्वारा बनाया जाता है। कॉस्मिड के बारे में आप लोग लिखेंगे, कॉस्मिड एक हाइब्रिड वेक्टर होता है जो कि प्लाज्मिड से डेरिवेटिव यानी व्युत्पन्न होते हैं, यानी कि किससे व्युत्पन्न हुए, प्लाज्मिड से ही बने हैं ये। ऐसे प्लाज्मिड में कोस साइट वाला एक लैम्डा फेज डीएनए होता है जिसमें ससंजक सिरों वाला एक सीक्वेंस होता है तथा टर्मिनेज द्वारा जुड़ने और क्लीव करने के लिए आवश्यक सीक्वेंस होते हैं। एक नेसेसरी जो रेस्ट्रिक्शन साइट होती हैं जहां से आप लोग इसको काट सकते हैं क्लीव करने के लिए। इसमें लैम्डा डीएनए का कम से कम 250 बेस पेयर का एक सेगमेंट होता है, राइट। तो cosmid basically cosmid are hybrid vector between a phage DNA molecule and bacterial plasmid. क्योंकि ये जो प्लाज्मिड होता है ये हाइब्रिड होता है between phage DNA molecule and bacterial plasmid, यानी कि हमने क्या किया, फेज डीएनए के मॉलिक्यूल को लिया और साथ में बैक्टीरियल प्लाज्मिड को लिया, तब हमने बनाया कॉस्मिड। हेडिंग डालीजिए स्ट्रक्चर ऑफ कॉस्मिड। एक प्रारूपिक कॉस्मिड में निम्नलिखित प्रदेश यानी रीजन होते हैं। नंबर फर्स्ट रीजन है ओरिजिन ऑफ रेप्लिकेशन। ये जो आप लोग डायग्राम देख रहे हैं ये इसका ओआरआई साइट है, यही है ओरिजिन ऑफ रेप्लिकेशन, जहां से ये, इसे आप लोग इनिशिएशन साइट भी कह सकते हैं, यही है रेप्लिकेशन जहां से स्टार्ट होता है, राइट। इसके बाद आप लोग देखेंगे फॉरेन डीएनए के निवेश के लिए एवं विदलन के लिए यूनिक रेस्ट्रिक्शन साइट। अगर आप लोग इस डायग्राम में ध्यान से देखें तो इसमें डिफरेंट डिफरेंट रेस्ट्रिक्शन एंजाइम के लिए रेस्ट्रिक्शन साइट मौजूद है, जैसे हिंद एच आई है या बाम एच वन है, ठीक है, या पी एस टी फर्स्ट है। तो ये सब क्या है, रेस्ट्रिक्शन साइट्स होती हैं जो कि एक स्पेसिफिक रेस्ट्रिक्शन एंजाइम आके इसको कट करेगा। कट करने के बाद आप लोग अपना फॉरेन डीएनए यानी कि जो भी आपका जीन ऑफ इंटरेस्ट है उसको आप लोग ऐड कर सकते हैं। जैसा कि Recombinant DNA Technology के अंदर ऑलरेडी मैं आपको समझा चुका हूँ कि जीन ऑफ इंटरेस्ट बेसिकली हम लोग क्या करते हैं कि उसकी कॉपीज़ अगर हमें बनानी हो, मल्टीपल कॉपीज़ अगर हमें क्रिएट करनी हो तो हम लोग उसको इसी के अंदर ऐड कर देते हैं, राइट, कट करके हम इसमें इसमें जोड़ देते हैं। तो फॉरेन डीएनए के निवेश के लिए यानी इंसर्शन के लिए यहाँ पर रेस्ट्रिक्शन साइट मौजूद होती है, जहाँ पर आप लोग कट करके क्लीव कर देंगे और कट करने के बाद आप उसमें अपना फॉरेन डीएनए ऐड करके फिर उसे लाइगेज एंजाइम के द्वारा सील कर देंगे या बाइंड कर देंगे again, right. Number third point, antibiotic resistance को कोडित करने वाला प्लाज्मिड का एक उचित मार्कर यानी एक सिलेक्टेबल मार्कर इसमें मौजूद होता है। देखिए सेलेक्टेबल मार्कर हम लोग क्यों यूज़ करते हैं उसके बारे में आपको पता होना चाहिए। जैसे आप लोग यहाँ पर देख रहे हैं इस डायग्राम में ध्यान से देखें तो उसमें सेलेक्टेबल मार्कर है एम्फिसिलिन। अब यहाँ पर हमने एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस एम्फिसिलिन का यूज़ किया है, एक तरीके से ये सेलेक्टेबल मार्कर का यूज़ करेगा, राइट, ये सेलेक्टेबल मार्कर का काम करेगा। इससे हम लोग पता कर सकते हैं कि कौन सा होस्ट सेल जो होता है वो ट्रांसफॉर्म्ड है, कौन सा नॉन ट्रांसफॉर्म्ड है। तो ट्रांसफॉर्म सेल और नॉन ट्रांसफॉर्म सेल में डिफ्रेंशिएट करने के लिए, पता लगाने के लिए हम लोग सेलेक्टेबल मार्कर का यूज़ करते हैं। तो यहाँ पर हमने यूज़ किया है एम्फिसिलिन।
Right. Number four point, lambda phage की कोस साइट पर 12 बेसिस होते हैं। इसी के कारण लैम्डा पार्टिकल में रिकॉम्बिनेंट डीएनए इन विट्रो में पैक हो जाता है, इसके हेड में इसमें आसानी से पैक हो जाता है। इसके बाद रेस्ट्रिक्शन साइट के बारे में ऑलरेडी मैं आपको बता चुका हूं कि अलग-अलग रेस्ट्रिक्शन एंजाइम के कट लगाने के लिए इसमें रेस्ट्रिक्शन साइट मौजूद होती है, जिससे कि आप अपना डिजायर्ड जीन का इंसर्शन कर सकें, राइट। आगे बढ़ते स्टूडेंट और डिस्कस करते हैं। देखिए, अगर एग्जाम पेपर में डायग्राम कॉस्मिड्स का पूछा जाए तो ये डायग्राम आप लोग बनाएंगे, ठीक है। आगे देखते हैं कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ कॉस्मिड, यानी कि कॉस्मिड की विशेषताएं क्या हैं। तो इसकी निम्नलिखित विशेषताएं होती हैं। नंबर फर्स्ट पर आता है कॉस्मिड लगभग 5 के बी लंबे यानी इतने लेंथ के होते हैं और ये 40 से 45 के बी वाले डीएनए इंसर्ट का क्लोन कर सकते हैं। ये एक मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि ये 40 से 45 के बी वाले डीएनए इंसर्ट को क्लोन कर सकते हैं, राइट। इसके बाद नंबर सेकंड कैरेक्टर है, इन्हें लैम्डा कणों में यानी लैम्डा पार्टिकल में पैक कर सकते हैं जो कि होस्ट सेल को संक्रमित करते हैं, राइट। अब देखो, जैसे आपने इसके लैम्डा के जो हेड होता है, जो लैम्डा पार्टिकल के अंदर जो हेड होता है उसमें आप लोग पैक कर देंगे, अब वो अटैक करेगा होस्ट सेल में, उसको संक्रमित करेगा। नंबर थर्ड पॉइंट आता है, लैम्डा फेज की भांति कॉस्मिड जो होते हैं वो होस्ट सेल को इन्फेक्ट करते हैं, बट इसमें जो मल्टीप्लिकेशन होता है, जो गुणन होता है या संचरण होता है, वो प्लाज्मिड की भांति ही करते हैं। Number four point, recombinant DNA का चयन प्लाज्मिड की चयन विधि के आधार पर किया जाता है। Number five point, cosmid vector का भी प्लाज्मिड की भांति प्रवर्धन या साधारण किया जा सकता है। पीडब्ल्यूई तथा एस कोस सीरीज के आधुनिक यानी कि मॉडर्न Cosmid Vector की निम्नलिखित विशेषताएं होती हैं। नंबर फर्स्ट पॉइंट, बिना सिलेक्शन किए डीएनए सेगमेंट से सरल प्रकार की यानी सिंपल टाइप की क्लोनिंग के लिए इन पर मल्टीपल क्लोनिंग साइट एमसीएस होती है। Number B point, DNA insert से आरएनए की प्रतिलिपियां बनाने के लिए एमसीएस के दोनों ओर फेज प्रोमोटर्स होते हैं। Number second point, DNA insert से आरएनए की प्रतिलिपियां बनाने के लिए एमसीएस के दोनों ओर फेज प्रोमोटर्स होते हैं। नंबर थर्ड पॉइंट, एमसीएस के दोनों ओर स्थित होने एवं रेस्ट्रिक्शन एंजाइम को काटने के लिए यूनिक रेस्ट्रिक्शन साइट भी इसमें मौजूद होती हैं। तो जो मॉडर्न प्रकार के Cosmid Vector बनाए जा रहे हैं उनमें ये प्रॉपर्टीज आ रही हैं। मॉडर्न Cosmid Vector की प्रॉपर्टी के बारे में नंबर फोर पॉइंट आप लोग लिखेंगे, वेक्टर में मैमेलियन एक्सप्रेशन मॉड्यूल्स भी हो सकते हैं जो स्तनियों की सेल्स में यानी मैमल्स की सेल्स में जीन संचरण के लिए चयनित यानी सिलेक्टेबल मार्कर का काम है। इसके बाद फाइनली लिखेंगे यूजेस ऑफ कॉस्मिड। कॉस्मिड का यूज़ क्या है? कॉस्मिड का प्रयोग जो होता है वो यूकैरियोटिक की जीनोमिक लाइब्रेरी बनाने में किया जाता है, राइट। नेक्स्ट वीडियो के अंदर हम लोग स्टूडेंट डिस्कस करेंगे phagemids Vector के बारे में। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें अगर आपको इसी तरह की और भी वीडियोस चाहिए तो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, tata.
Your arms and I, yeah, I'm lost without it. Feels like I'm always.